पूर्व सीएम पर बयान देने वाली मंत्री ने मांगी माफी। शिवराज से मिलने के बाद दिलीप ने कहा, मैं कुछ बोलने की स्थिति में नहीं। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। पूर्व मुख्यमंत्री के कामकाज पर दिए बयान से चर्चा में आए राज्य मंत्री DilipAhirwar सोमवार को Shivraj Singh Chouhan से मिलने पहुंचे। चौहान के बंगले पर करीब 20 मिनट तक चर्चा के बाद वे बाहर निकले। विवादित बयान वायरल होने के तीन दिन पूर्व सीएम शिवराज से मिलने पहुंचे थे। मीडिया के सवाल का जवाब देने के बजाय उन्होंने हाथ जोड़कर कहा, मुझे माफ कर दीजिए, मैं अभी बयान देने की स्थिति में नहीं हूँ। दरअसल डॉक्टर मोहन यादव सरकार में मंत्री DilipAhirwar का एक video शुक्रवार को Congress ने social media पर शेयर किया। इसमें वह कह रहे हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री ने कुछ नहीं किया। Congress ने उनके इस बयान को पूर्व सीएम शिवराज से जोड़ दिया था, जिसके बाद मंत्री ने कहा कि मैंने तो कमलनाथ के लिए कहा था। मीडिया ने मंत्री DilipAhirwar से सवाल किया था, पूर्व मुख्यमंत्री ने बड़ा मलहरा विधानसभा को गोद लिया था। इसके जवाब में उन्होंने कहा था कि अरे वर्तमान मुख्यमंत्री को देखो, पूर्व मुख्यमंत्री ने तो न जाने किन किन को गोद लिया था, इसीलिए यह उसी का तो परिणाम है। वे गोद लेते थे, करते तो कुछ भी नहीं थे। Congress प्रवक्ता पीयूष बबेले ने मंत्री का ये video social media पर शेयर किया। इसमें उन्होंने भाजपा सरकार में गुटबाजी की बात करते हुए तंज कसा था। इसके बाद Ahirwar की सफाई भी सामने आई है। मंत्री DilipAhirwar ने कहा था कि मुझे लगता है कि पूर्व सीएम कमलनाथ को लेकर मुझसे सवाल किया गया है, मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। आप मेरे बयान को सुनेंगे तो उसमें मैंने कहा था कि हमारे पूर्व सीएम शिवराज ने भी बहुत काम किया है, मैंने अपने सीएम के लिए नहीं बोला था। मंत्री ने कहा, बड़ा मलहरा को किसने गोद लिया था, इस बात की मुझे कोई जानकारी नहीं है। पूर्व सीएम के बारे में पूछा तो मैंने Congress सरकार को लेकर बयान दिया, मैंने तो Congress का नाम भी लिया था। बाद में Congress वालों ने बयान को काट कर social media पर डाल दिया। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको video पसंद आई हो तो video को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.